यहां दस्तोm 20Ci ने किया बड़ा आलान अब रिंकु सिंग इंग्लेंड के खिलाब टेस्ट मेज़ इसकेलते हुए नजर आएंगे जी हाँ दस्तों BCCI ने रिंकू सिंग को भरतियो टेस्ट टेस्ट कोज में सामिल कर लिया है और बिराट कोली दो टेस्ट मैचों के लिए बाहर हो गया है तो क्या बीराट कोली का replacement है रींकु सिंग क्या दो तेस्ट मैचों के लिए बीराट कोली के जगह पर के एस भरत को टीम में सामिल करेंगे या रींकु सिंग को अब आप लोगों को बताएंगी इस फूरी वीडियो में तो वीडियो काफे इंट्रेस्टिंग होने वाला है इसलिए बिना स्किप किये अंतक देखते रहे हैं और चैनल पर पहले बार आए है तो सस्क्राइब कर लिजे ताकि क्रिकेट से जुड़ी लेट्रेस्ट अपडेट सबसे पहले अब तक पहुँचे तो दोस्तो आप लोगों को बता दे के बिसी सी आई ने रिंकू सिंग को सफ़ेद जर्सी में देखने के लिए टेस्ट एसकोर्ड में सामिल कर लिया हैं जी हाँ दोस्तो रिंकू सिंग को 24 जनवारी से होने वाले इंगलेंड लाइंड्स के खिलाब चार दियोसी और बास सबसे खेल रहे हैं भारतिय टीम के लिए टीटवन्टी में पिछले कुछ समय से फिनिसोर का रोल निभाते हुए रिंकू सिंग का किस्मत एगवा फिर से चमकी हैं रिंकू सिंग ने के खिलाब बिराणम्बे रोनों का संदार पारी खिलाता विसी सिया ने रिंकू सिंग को मैचो के सिलेक्शन करने के लिए उनको तयार कर रहा है इसलिए विसी सियाए ने 24 जनवार से होने वाले इंडिया आ और इंग्लेंड लॉयंट्स के बीच मैचों के लिए रिंको सिंग को सिलेक्शन किया है रिंको सिंग का घरेलू क्रिकेट की बात करे तो ये उत्तर परदिस की तरफ से खेलते हैं रिंको सिंग साल 2016 में अपना पहला मुकाबुला खेला था घरेलू क्रिकेट में रिंकू सिंग प्रदसन की बात करे तो उसने अब तक 44 मेचों में 57 दसवलो 5-7 के ओसप से 31109 रन बना चुके हैं इस दुरा रिंकू सिंग की बल्ले से 7 सतक और 20 अर्थ सतक देखने को मिला हैं इंडिया एटीम अभी इंग्लेंड लॉइंस के साथ चार दियो से मुकावले खेल रही हैं जिसमें पहला मुकावला ड्रोपर कत्म हुआ हैं इसमें रजत पाटिदार ने 111 रनों का संदार पारी खेला था इस सीरीज का तीसरा और अंती मुकावला एक फरवर से अहमदावा में खेला जाएगा तो दोस्तों वीडियो को यहां तक देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धेनवाद